नवस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां इसकी सिर्फ एक चमच इन दस गंभेर बीमारीों को खत्म करती है मोटे लोगों के लिए ये वरदान सावित होती है जिहां अपने निजी जिन्दगी में हम सभी किसी न किसी रोग से पिडित हैं चाहे वह कबज, भूख न लगना, अस्थमा या हिरदय से समबंधित बीमारी हीं क्यों न हो इन बीमारीों को ठीक करने के लिए हम अच्छे खासे पैसे भी खर्च करते हैं मगर उससे भी कोई फरक न विए मवजूद होता ही है दोस्तों, बस 2 टी-शपून सरसों के तेल में एक टी-शपून हल्दी मिला करके दो मिनार तक करम कीजिए और फिर इसे एक चमच में डालकर मुमें डाल लेजिए, ऐसा हबते में तीन बार खाना-खाने के बाद कीजिए, यह मिश्रन आपको किन किन बिमारियों से रहत दिलाता है आईए अब इसके बारे में जान लेते हैं तभी आप इसका प्रियोग करना उचित समझेंगे जिहां हल्दी और सरसों तेल के मिश्रण के फायदों के बारे में जानते हैं ये भूखो उतेजित करती है इसका सेवन करने से पेट में खाना प दिल के लिए लावकारी ये दो समगरियां शरीर से खराब कोलेस्टरोल को निकालती हैं जिससे हरेदय तक खून का फ्लो अच्छा हो जाता है कैंसर से बचाएं जिहां इस घरेलू उपचार से शरीर में बनने वाली कैंसर की सेल्स का विकास होता है क्योंकि इन में फाइट फेफडों की जकडन दूर होती है और अस्थमा से रहत मिलती है शारीरिक दर्द से ये छुटकारा दिलाने में बेहत कारगर साबित होती है ये दोनों मिश्रण जब एक साथ मिलते हैं तो इनमें सूजन को खत्म करने वाला गुन पैदा होता है यह शरीर के किसी भी हिस्से से दर्द को कम कर सकते हैं फेफडों की जकडन के लिए इस मिश्रण का सेवन करने से फेफडों की जकडन दूर होती है और अस्थमा से रहत मिलती है शारीरिक सूजन जिहां हल्दी और सरसों के तेल के सेवन से शारीरिक सूजन से छुटकारा मिलता है इन दोनों के करने वाला गुन पैदा होता है जो आपके लिए बेहदलाफकारी सावित होता है खाना पचाने में कारगर जिन लोगों को भूख नहीं लगती है उन्हें हल्दी और तेल के मिश्रन का सेवन करना चाहिए शरीर में इससे खाना पचाने वाले जूस का निर्मार तेज हो जाता दिल के लिए हल्दी और सरसों का तिल काफी फायदे मंद हो सकता है ये दोनों चीजें शरीर से खराब कोलेस्टरोल निकालने में काफी मददकार सावित होते हैं इससे हरदय तक खून का फ्लो अच्छा हो जाता है यानि कि आपको हार्ट अटेक होने का खत्रा बहुत कम हो